Hello children, today we will discuss in English uh, chapter worksheet 12. ठीक है, आज हम लोग इंग्लिश में वर्कशीट 12 डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स, जब आप लोग इस वीडियो को देखेंगे तो अपनी हॉलिडे होमवर्क बुक का पेज नंबर 14 वर्कशीट 12 खोलकर रखें, ठीक है, तभी आप इस वीडियो को देखेंगे बच्चों, है ना। ये आपकी वर्कशीट, वर्कशीट हॉलिडे होमवर्क की है, है ना, जिसमें आज हम लोग पढ़ेंगे ही और शी। ठीक है, जब भी आप वीडियो को देखेंगे तो अपना बुक भी खो बुक भी ओपन करके रखिएगा। बुक ओपन करने से आपको समझ में आएगा मैं क्या बोल रही हूँ, कहाँ से बोल रही हूँ। ठीक है बच्चों, आपको समझ में आ गया? आप लोग ऐसे ही करिएगा। ठीक है, चलिए आइए हम लोग शुरू करते हैं। Write he and she words choosing from the box in correct column. ठीक है, यहाँ कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, ये सारे कुछ वर्ड्स दिए हैं, ये सब मिक्स है। ठीक है, मिक्स है मतलब इसमें ही भी है शी भी है, मतलब मस्क्यूलिन जेंडर भी है और फेमिनिन जेंडर भी है। अब जेंडर दो तरीके के होते हैं, आपको पता ना, हिंदी में भी दो होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। इंग्लिश में masculine gender and feminine gender. Masculine gender जैसे बॉय, हाँ, अंकल, फादर, किंग, बुल, है ना, इस तरीके का नेफ्यू उसमें आता है मस्क्यूलिन जेंडर में। और ठीक इनका जो स्त्रीलिंग होता है, जो स्त्री जाति का बोध कराता है, जो जिससे पता चलता है कि वह एक लड़की है, गर्ल है, वुमेन है, उसको हम लोग फेमिनाइन जेंडर बोलते हैं। ओके बच्चों, चलिए आइए अब हम लोग देखते हैं ही और शी, है ना। यहाँ पर मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं ही और शी के, आप लोग देख सकते हैं, आपके सामने है। अंकल, आंट, फादर, मदर, इसी में से, इसी ऊपर जो वर्ड्स दिए हैं उसी में से सेलेक्ट करके हमने लिखा है नीचे। King, queen, hero, heroine, prince, princess, cock, hen, boy, girl, nephew, niece, lion, lioness, का bull, cow, man, woman, son, daughter. देखिए अब यहाँ पर हमने देखा था ना, यहाँ पे सन क्या है, मस्कुलिन जेंडर है, और यहाँ पे कहीं हमने डॉटर भी देखा है, ये देखिए डॉटर। तो इसी में से चूज करके इसमें फिल करना है, ही भी शी भी। ठीक है बच्चों, समझ में आ गई बात। अब उसके बाद देखिए कुछ और भी क्वेश्चंस दिए हुए हैं इसके नीचे, ये हम आइए एक बार फिर से पहले देख लेते हैं। Uncle, aunt, father, mother, king, queen, hero, heroine, prince, princess, cock, hen, boy, girl, nephew, niece, lion, lioness, bull, cow, man, woman, son, daughter. Okay, आइए अब हम लोग कुछ और भी वर्ड्स देखते हैं। Now write the related he और she words to the given words. मतलब इसमें, अ, इसके ही भी लिखा है, ही भी लिखा है और she words भी लिखा है। ठीक है, जहाँ पर ही है हमको उसका शी लिखना है और जहाँ पर शी है हमको उसका ही लिखना है। क्लियर है बात? Horse, mare, peacock, peahen, tiger, tigress, actor, actress, son, daughter, son, daughter, prince, princess, lord, lady, sister, brother, mother, father, bride, groom, man, woman, bitch, dog. Clear है? एक बार फिर से देखते हैं। Horse, mare, peacock, peahen, tiger, tigress, actor, actress, son, daughter, prince, princess, lord, lady, sister, brother, mother, father, bride, groom, man, woman, bitch, dog. Okay, ये हो गया आपका वर्कशीट नंबर ट्वेल्व। ठीक है स्टूडेंट्स, आप इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा और इस बुक को अपने, अ, बुक में फिल भी कर लीजिएगा। ठीक है बच्चों, और दो तीन बार देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ही वर्ड्स कौन से हैं एंड she words कौन से हैं। ठीक है बच्चों, जब आप वीडियो को देखेंगे तो अपने साथ में पेंसिल भी रखिएगा और page number, page number fourteen जो है, ये देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको, पेज नंबर फोर्टीन का है ये, इसको भी ओपन करके रखिएगा। जब आप वीडियो देखेंगे तो साथ साथ फिल भी कर लीजिएगा। ओके बच्चों, hope students, I hope you have, you are getting what I am trying to say. हाँ, आप लोग अच्छे से इसको देखिए और बार-बार वीडियो देखिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को बच्चों, ठीक है, और आगे करते रहिए इस तरीके से। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एडजेक्टिव वर्ड्स पढ़ेंगे। ओके बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। आप लोग नेक्स्ट वीडियो में अब हम मिलेंगे। आप लोग वीडियो को देखिए, देख करके अपनी बुक को फिल कर लीजिए और साथ ही साथ में रिवाइज भी करते रहिएगा, क्योंकि रिवाइज करेंगे तब आपको रोज़ का रोज़ रिवाइज करने से समझ में आ जाएगा कि आपको क्या पढ़ा है, मैम ने क्या पढ़ाया है और आपने क्या समझा है। ओके, ठीक है, इस तरीके से करने से आप लोगों को जल्दी समझ में आ जाएगा। डेली का डेली पढ़ेंगे तो, और बुक को फिल कर लीजिए। ओके बच्चों, थैंक यू.